Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Kemal Ataturk's Secularism के बारे में। आपके मन में बहुत सारे सवाल होंगे, केमाल अतातुर्क कौन है, हम उनका Secularism क्यों पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो आपको सारी चीजें समझ में आएगी कब, जब आप पिछले टॉपिक से इस टॉपिक को कनेक्ट करोगे। कैसे, वो हम करवाते हैं। देखो आपने क्या पढ़ा पिछले वीडियो में, आपने वेस्टर्न कंसेप्शन ऑफ Secularism या फिर वेस्टर्न मॉडल ऑफ Secularism को देखा। क्या सीखा वहां से? वहां से आपने यह सीखा कि स्ट्रिक्ट सेपरेशन होता है, म्यूचुअल एक्सक्लूजन वाला प्रिंसिपल चलता है वेस्टर्न Secularism के हिसाब से। अमेरिकन मॉडल को अगर देखोगे आप कि स्टेट और रिलीजन के बीच में एक दीवार बना दो, ठीक है, 12 इंच की, तो वो क्या है, वो स्ट्रिक्ट सेपरेशन हो गया एक तरह से कि स्टेट रिलीजन के मैटर में इंटरफेयर नहीं करेगा, रिलीजन जो है स्टेट की पॉलिसीज में इंटरफेयर नहीं करेगा, दोनों अपनी अपनी दुकान अपने अपने हिसाब से चलाएंगे। आया समझ में? अब आपको जो एग्जाम्पल दिया है वो एग्जाम्पल दिया है टर्की का, ठीक। अब देखो एग्जाम्पल दिया है, कंडीशन भी बताई, और सबसे अच्छी चीज बताऊं मैं, टर्की एक जंक्शन पॉइंट है, ठीक है। जंक्शन पॉइंट कैसे है वो मैं समझा देता हूं कि वेस्टर्न सोसाइटी जैसे यूरोप और एशिया जो है ना, तो टर्की एक ऐसा देश है जो यूरोप और एशिया के एकदम बीच में है, ठीक। उसके साथ साथ में अगर कल्चरली भी देखोगे, अब वो कोइंसिडेंस कह लो, टॉपिक यहां पे ये आ गया, लेकिन मैं आपको चीजें बता रहा हूं कि किस तरह से वेस्टर्न और ईस्टर्न वर्ल्ड के बीच में एक लिंक का काम कर रहा है टर्की। उसे आप उसका जो Secularism का प्रिंसिपल देखोगे वो भी आपको क्या है, थोड़ा सा वेस्टर्न ईस्टर्न के बीच की लिंक समझाएगा, ठीक है। तो उस मामले में टर्की का एग्जाम्पल अच्छा है समझने के लिए, ठीक। तो कमाल आतातुर्क जो है वो टर्की के एक समय पे कह सकते हैं कि मिलिट्री जनरल थे, ठीक। कब? जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा था, ठीक है। हिस्ट्री पर्सपेक्टिव, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव समझते चलना चाहिए होगा। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब चल रहा था उस समय पे आप ऑटोमन एम्पायर जो था, ठीक है, टर्की के ऊपर कौन रूल कर रहा था? Ottoman empire. आपने टेंथ क्लास में पढ़ा भी है, खलीफा वगैरह के बारे में पढ़ा था, ध्यान है सारी चीजें। तो ऑटोमन एम्पायर की तो हार हो जाती फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। अब ऑटोमन एम्पायर जब डिक्लाइन हो जाता है, डिफीट हो जाता है, उसके ऊपर ट्रीटी इंपोज की जाती है, वो सारी चीजें। लेकिन अब जो कमाल आतातुर्क थे, ठीक है, तो वो क्या चाह रहे थे पता है? वो ये चाह रहे थे कि टर्की जो है तो अब वो एम्पायर तो डिक्लाइन हो गया, लेकिन टर्की अब एक रिपब्लिक कंट्री के फॉर्म में निकल के आया। तो कह सकते हैं टर्की में जो नेशनल इंडिपेंडेंस के लिए, नेशनल इंडिपेंडेंस या फिर जो टर्की में नेशनल मूवमेंट चला, तो उसको जो बात की रिपब्लिक ऑफ टर्की बनी ना, उसका फाउंडिंग फादर कमाल अतातुर्क को माना जाता है, ठीक। अब कमाल अतातुर्क जो थे, तो अब आप ये भी समझ लो कि उस समय पे जैसे खलीफा कौन थे, रिलीजियस हेड थे, रिलीजियस हेड होने के साथ साथ पॉलिटिकल हेड थे, तो क्या वो सेक्युलर कंट्री कहलाएगा? नहीं। अभी आपने पिछले वीडियो में पढ़ के आए हो कि वो एक तरह का थियोक्रेटिक स्टेट था। कब? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, जो ऑटोमन एम्पायर था। अब ऑटोमन एम्पायर का डिक्लाइन हो गया, ऑटोमन एम्पायर सब खत्म हो गया। जब कमाल अतातुर्क के पास में पावर आती है, ठीक है, तो वो उस स्टेट को, टर्की को अब क्या है, अब थियोक्रेटिक नहीं रखेंगे, अब वो टर्की को सेक्युलर बनाते हैं, ठीक है। तो कमाल अतातुर्क के पास में जब पावर आती है तो वो जो टर्की को सेक्युलर बनाते हैं, तो वो किस तरह का आइडिया वहां पे इंप्लीमेंट करते हैं, उनके जो Secularism की फिलॉसफी थी वो क्या थी, वो सारी चीजें आपको जानना है। आशा करता हूं कि अब आपको एक फाउंडेशन थोड़ी सी समझ में आ गई कि क्यों पढ़ रहे हैं। क्लियर हो गया? तो उस पर्सपेक्टिव से आपको टॉपिक समझना है कि कमाल अतातुर्क ने एक बहुत अच्छा एग्जांपल सेट किया, क्योंकि एक थियोक्रेटिक स्टेट में आप क्या कर रहे हो, एक थियोक्रेटिक स्टेट था टर्की ऑटोमन एम्पायर के अंडर में, जब आप एक तरह से क्या थे, जब एक तरह से आप देखोगे तो हाईली रिलीजियस थे, स्टेट और रिलीजन के बीच में कोई सेपरेशन नहीं था, सब कुछ रिलीजियस लॉज के हिसाब से गवर्न किया जाता था। अब एक ऐसे देश में आप बदलाव लाने की बात कर रहे हो, वो भी सेकुलर प्रिंसिपल्स पे, तो कैसे लाया गया, क्या किया गया, वो सारी चीजें हम समझेंगे। ठीक है, तो Secularism क्या है? Mutual exclusion between state and religion. In the first half of the twenty century in Turkey a very different kind of secularism was practice. ठीक है, तो देखा जाए तो वेस्टर्न Secularism का नोशन यही होता है, मैंने आपको बताया, एकदम म्यूचुअल एक्सक्लूजन की बात की जाती है, स्ट्रिक्ट सेपरेशन कर दो। लेकिन टर्की में जो Secularism का प्रिंसिपल अडॉप्ट किया गया था वो बहुत अलग था, डिफरेंट था। कैसे अलग था, कैसे डिफरेंट था, वो समझाएंगे। अ, अंकल है, अंकल को प्रणाम करो, कमाल अतातुर्क। ठीक, अब आगे देखो क्या है। This secularism was not about principal distance from organised religion, instead it involved active intervention in and suppression of religion. ठीक है, समझना अच्छे से। तो कमाल अतातुर्क ने जो Secularism का प्रिंसिपल लागू किया, या फिर कह सकते हैं जो Secularism का आइडिया अपनाया टर्की के ऊपर, ठीक है, जब वो टर्की के, अ, टर्की में पावर में थे, तो वो क्या था, बहुत अलग था। ये जो इन्होंने Secularism का प्रिंसिपल लाए ना, तो वो प्रिंसिपल डिस्टेंस या फिर म्यूचुअल एक्सक्लूजन वाला प्रिंसिपल आप, अ, म्यूचुअल एक्सक्लूजन वाला Secularism देखने को नहीं मिलेगा। यहां पे आपको ये देखने को मिलेगा कि Secularism के नाम पे, अ, कह सकते हैं एक्टिवली इंटरवीन कर रहा है स्टेट रिलीजियस मैटर में, इंटरवीन कर रहा है, साथ ही साथ सप्रेस भी कर रहा है, समझना। और इसी कारण से कहीं ना कहीं कोई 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 जो क्रिटिसाइज करते हैं किसको, Secularism को, तो वो ऐसा कह देते हैं कि secularism is anti religious. Secularism anti religious नहीं है, लेकिन आपको यहां देख के ऐसा लगेगा कि यार Secularism तो रिलीजन का सप्रेशन भी कर देता है। ठीक है, तो कमाल अतातुर्क का क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, उन्होंने किस तरह से Secularism को प्रैक्टिस किया, वो समझेंगे। क्लियर हुआ? तो अब उनका Secularism का आइडिया देखना। ठीक, तो, अ, पहले इनका नाम था मुस्तफा कमाल, अ, पाशा, ठीक है, फिर अतातुर्क उन्होंने बाद में क्लेम कर लिया, अभी समझाता हूं कैसे। तो he came to power after the first world war, he pronounced and practiced a different version of secularism in Turkey. What was that different version of secularism? So he put an end to the institution of Khalifa in the public life of Turkey. ठीक है, अब सवाल आता है वाई, समझना बहुत अच्छे से। पहले खलीफा का इंस्टीट्यूशन चलता था, खलीफा का इंस्टीट्यूशन चलता था मतलब कि पहले ऐसा सिस्टम चलता था जहां पे जो, आ, कह सकते हैं कि इस्लामिक वर्ल्ड के जो रिलीजियस हेड थे खलीफा, वही टर्की के भी हेड हुआ करते थे पॉलिटिकल, और वो रिलीजियस हेड भी थे। तो अब ये क्या, ये थियोक्रेटिक स्टेट चल रहा था। तो इन्होंने सबसे पहले, अ, जब कमाल अतातुर्क के पास में पावर आई तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले उसे, सबसे पहले उन्होंने इस पूरे इंस्टीट्यूशन को खत्म किया, उन्होंने नॉन थियोक्रेटिक स्टेट बनाया। ठीक है, अब नॉन थियोक्रेटिक क्यों बनाया, क्या सोच रही होगी, तो उसके पीछे की सोच सीधी थी। उन्होंने बोला कि जब तक रिलीजियस सोसाइटी, मतलब कह सकते हैं कि रिलीजियस, अ, हेड जो थे वो गवर्न कर रहे थे कंट्री को, तो वो मॉडर्नाइज नहीं कर पा रहे थे, थिंकिंग जो थी वो मॉडर्नाइज नहीं हो पा रही थी, वो रिलीजियस लॉज के चलते क्या है, बंधे हुए थे टर्की के लोग, ठीक है। तो उन्होंने सोचा तो to bring Turkey out of the traditional thinking and expression and expression and to modernize and to modernize and make it secular, it was essential that we should end the institution of Khalifa. ये आर्ग्यूमेंट दी होगी, ये आर्ग्यूमेंट दी ही थी कमाल अतातुर्क ने, ठीक है। उन्होंने क्या बोला कि अगर आपको ट्रेडिशनल थिंकिंग से बाहर निकलना है, अपने आप को मॉडर्नाइज करना है, सेक्युलर बनाना है अपने आप को, तो आपको थियोक्रेटिक स्टेट का जो सिस्टम चला रहा था टर्की में वो खत्म करना होगा, ठीक है। तो सबसे बड़ा चेंज तो उन्होंने ये लाए। फिर उसके बाद में और भी बहुत सारे स्टेप्स लिए, जैसे क्या क्या स्टेप्स लिए, तो what steps did he took, समझ रहे हो ना, सारी चीजें कनेक्ट कर पा रहे हो। तो what steps did he took, तो उन्होंने क्या किया देखो, steps taken by Mustafa Kemal Ataturk. Ataturk changed his own name from Mustafa Kemal Pasha to Kemal Ataturk. Ataturk translates as father of the Turks, ठीक है। तो उन्होंने टाइटल ले लिया, जैसे हम हमने महात्मा गांधी को टाइटल दिया, महात्मा का मतलब क्या होता है, जो प्योर है, इस तरह से, तो हमने महात्मा गांधी को महात्मा टाइटल दिया, रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया टू बी मोर प्रिसाइज, ठीक है। तो वैसे ही क्या होता है कि इन्होंने भी अपना नाम बदला। नाम क्या बदला कि जैसे उनका पहला नाम क्या था, मुस्तफा कमाल पाशा। पाशा शब्द जो होता है ना, तो एक एक तरह से कह सकते हो डेजिग्नेशन होती है, एक मिलिट्री रैंक होती है टर्किश वर्ल्ड में, इजिप्ट वगैरह, वहां पे पाशा शब्द यूज किया जाता है। आपने गोलमाल मूवी में या फिर धमाल मूवी है शायद, बोलो ना पाशा भाई, पाशा भाई दुबई से कब आए, तो उस टाइप से पाशा क्या है, एक वो एक सिंबॉलिक वर्ड है जो क्या किया जाता है विथ रिस्पेक्ट या फिर एक डेजिग्नेशन शो करता है। तो उन्होंने क्या किया, अपना नाम पहले बदला, कमाल अतातुर्क करा। मतलब उन्होंने बताया कि अब अतातुर्क मतलब क्या होता है, लिटरल मीनिंग ये ट्रांसलेट इसका होता है फादर ऑफ टर्क्स। तो वो अपने आप को क्या बताते हैं, वो अपने आप को बताते हैं कि जितने भी टर्किश पॉपुलेशन है उनके वो एक पिता के समान है, ठीक है। और पिता का क्या कर्तव्य होता है, मतलब फादरली फिगर, आप जब भी फादर शब्द सुनते हो तो एक पिता का क्या कर्तव्य होता है, मतलब एक ऐसी एक ऐसी वाइब्स आना स्टार्ट होती है ना कि हमारी रक्षा करेंगे, हमारे बारे में सोचेंगे, हमारे लिए है, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे हुई है कि कमाल अतातुर्क ने अपना जब नाम बदला तो वो नाम बदला कि ये बताना चाहते थे कि टर्की को मॉडर्नाइज करना चाहते हैं सारी चीजें, क्लियर। फिर क्या होता है और क्या क्या चेंजेस लाए उन्होंने, देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया ना कि उन उन्होंने जिस तरह से Secularism को प्रैक्टिस किया, उनका जो Secularism का आइडिया था तो वो एक्टिव इंटरवेंशन पे बेस्ड था, ठीक है, कि स्टेट जो है वो रिलीजियस मैटर में इंटरवीन करेगा और साथ ही साथ में सप्रेशन भी होगा रिलीजन का, ठीक है। तो सप्रेशन भी होगा रिलीजन का, तो उन्होंने क्या किया, जैसे वहां पे जो दी फेज अ ट्रेडिशनल कैप, जो कैप्स लगाई जाती है, टर्किश ट्रेडिशनल कैप जो होती थी, ठीक है, इस्लाम में जो लगाई जाती है, तो उसको उन्होंने क्या कर दिया, उसको बैन कर दिया, ठीक है। एक हैट लॉ लाया गया, तो उस हैट लॉ के चलते उन्होंने बोल दिया कि जो फे, फेज पहनते हैं इस्लाम के फॉलोअर्स, ठीक है, that traditional cap worn by Muslim was banned by the hat law. Clear हुआ। Western clothing was encouraged for men and women. तो जो ट्रेडिशनल टर्किश क्लोथिंग्स थी, जैसे uh, पूरे विले वगैरह में महिलाएं कवर्ड रहती थी, ठीक है, पुरुष भी जो रहते थे तो ट्रेडिशनल इस्लामिक ड्रेसेस जो पहनते थे, तो उसको बैन नहीं करा, लेकिन उन्होंने लोगों को मोटिवेट किया कि लोग क्या पहने, वेस्टर्न क्लोथ्स पहने, ठीक है, वेस्टर्न क्लोथ्स पहने ताकि वो अपनी उस ट्रेडिशनल थिंकिंग से बाहर आ सके। ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू था, ठीक है, किसका, केमाल अतातुर्क का। तो केमाल अतातुर्क ने क्या कहा कि लोगों को वेस्टर्न क्लोथ्स पहनना चाहिए। क्लियर। फिर क्या होता है देखो आगे, The western Gregorian calendar replace the traditional Turkish calendar. अब क्या होता है, देखो हर कल्चर का अपना एक कैलेंडर होता है, हर कल्चर का अपना कैसे कैलेंडर होता है। तो आप जैसे देखोगे हिंदुइज्म में क्या होता है, विक्रम संवत होता है, ठीक है, गुड़ी पड़वा से गुड़ी पड़वा तक चलता रहता है, तो एक विक्रम संवत ऐसा एक कैलेंडर होता है। वैसे आप जैसे देखोगे तो इस्लाम के जो फॉलोअर्स होते हैं, जैसे अब यहाँ पे हम टर्की की बात करें तो टर्किश कैलेंडर जो है, ठीक है, उनका अपना एक कैलेंडर था। लेकिन केमाल अतातुर्क ने क्या बोला कि आपको अपने आप को चेंज करना होगा। देखो ये सारी चीजें रिलीजन से जुड़ी हुई है कि आप अगर कौन सा कैलेंडर फॉलो कर रहे हो, आप आपके रिलीजियस गाइडलाइंस पे जो कैलेंडर चल रहा है आप उसे फॉलो कर रहे हो तो आप उसे फॉलो कीजिए, ठीक है, वो रिलीजियस मैटर होना चाहिए। लेकिन स्टेट इंटरवीन करके क्या कर रहा है यहाँ पे कि जो वेस्टर्न ग्रेगोरियन कैलेंडर होता है, ग्रेगोरियन कैलेंडर कौन सा जो हम आज फॉलो करते हैं ना, तो वो वाले कैलेंडर की बात की जा रही थी जो फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक जो चलता है पूरा, तो वो वाला कैलेंडर क्या किया गया, वो वाला कैलेंडर एक तरह से वो वाला कैलेंडर लागू करवा दिया गया और रिप्लेस कर दिया किसको, जो ट्रेडिशनल टर्किश कैलेंडर चला आ रहा था, ठीक। In 1928 a new Turkish alphabet in a modified Latin form was adopted. तो जो ट्रेडिशनल टर्किश लैंग्वेज थी जो रिलीजन से जुड़ी हुई थी, ठीक है, क्योंकि अब पहले पूरा जैसे खलीफा का सिस्टम चलता था, ठीक है, ऑटोमन एम्पायर जो पूरा था, सब कुछ सारी चीजें रिलीजियसली गवर्न की जाती थी, तो उसको खत्म करके उन्होंने क्या कर दिया, एक नया टर्किश अल्फाबेटिक सिस्टम लिया है, ठीक। अब ये सारे स्टेप्स जो मुस्तफा कमाल अतातुर्क या फिर पाशा कह लो, उन्होंने जो इंपोज किया, उससे आपको क्या समझ में आया? अब आपकी बारी आ गई, अब आपको एनालाइज करना है, दो मिनट के लिए मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं, समझो, मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूं आपको। हमने Secularism का जो आइडिया देखा था पिछले वीडियो में, वेस्टर्न Secularism का, उसमें और ये यहां पे जितना भी कार्यक्रम हुआ पूरा ये, इसमें बहुत ज्यादा डिफरेंस है, ठीक है। हमने क्या पढ़ा था, म्यूचुअल एक्सक्लूजन के हिसाब से स्टेट इंटरवीन नहीं करेगा रिलीजियस मैटर में, लेकिन आप यहां क्या देख रहे हो, इंटरवीन तो छोड़ो, स्टेट तो सप्रेस कर रहा है, ठीक, और अपने आप को बोल क्या रहे हैं, और अपने आप को सेक्युलर कंट्री बोल रहे हैं। तो क्या यह सेक्युलर कंट्री हो सकता है कि जहां पे स्टेट इंटरवीन कर रहा है और सेक्युलर कह रहा है अपने आप को, ठीक है। सोचो, मैं आपको बहुत सारे सवाल दे रहा हूं क्योंकि आपके नेक्स्ट वीडियो में आधे सवाल तो क्लियर हो जाएंगे। आप अगर ऐसे देखोगे तो आप अगर पढ़ना भी कमाल अतातुर्क के बारे में, तो उन्हें एक सेक्युलरिस्ट कहा जाता है कि हाँ इन्होंने Secularism की बात की है, ठीक है। उनकी जो पूरी आइडियोलॉजी है तो कमालिज्म, जैसे मार्क्स की मार्क्सिज्म होती है ना, तो कमालिज्म एक पूरी की पूरी आइडियोलॉजी दी है, ठीक है। अब उनके सारे पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हैं, लेकिन जो वेस्टर्न मॉडल है Secularism का, उससे अलग है ये पूरा पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। उन्होंने जो काम किया वो भी पूरा अलग था। तो क्या इसे सेक्युलर कहा जाएगा? क्या आप इस Secularism को इंडियन Secularism से कंपेयर कर सकते हो? अब आप देखोगे इंडियन Secularism भी स्टेट तो इंटरवीन करता है, लेकिन स्टेट क्या सप्रेस भी करता है रिलीजियस एक्टिविटी को? बहुत सारे सवाल आते हैं, ठीक है। तो इन सारे सवालों के जवाब हम कहां मिलेंगे आपको? इन सारे सवालों के जवाब आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे जब हम इंडियन Secularism का जो मॉडल है उसे पढ़ेंगे, ठीक है। बाकी एक अच्छा इंसाइट प्रोवाइड करता है ये एग्जाम्पल, हमने डिस्कस किया, समझा, आशा करते हैं सारी चीजें आपको समझ में आई है।
हो सकता है कि इन सारे टॉपिक्स पे जो हम जैसे बॉक्स में पढ़ते हैं इन पे क्वेश्चंस ना आए आपको, ठीक है। जो टीचर्स इंटरनल पेपर सेट करना पसंद करते हैं, बहुत सारे टीचर्स ऐसे होते हैं ना छान छान के क्वेश्चन लाते हैं, तो तब तो आपकी तैयारी वेल एंड गुड चल रही है, ठीक है। और अगर नहीं भी आते हैं वहां से क्वेश्चन तो भी वेल एंड गुड ही चल रही है, क्यों? क्योंकि आपको एक पर्सपेक्टिव समझ में आ रहा है। क्लियर हुआ? तो ये मेरा पर्सपेक्टिव था आपको ये सारी चीजें बताने का। क्लियर है? पर्सपेक्टिव की बात है बस। आ, तो एक इंपॉर्टेंट चीज और सुनते चले जाओ, क्या कि Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको ये सारे video lectures free of cost मिल रहे हैं। जी हाँ, तो आप इन्हें YouTube चैनल पर देख सकते हैं और वेबसाइट पर देख सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताना है Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.